बॉलीवुड अभिनेत्रियों पर तो सबकी नजर बनी रहती है। ये सब जानना चाहते हैं कि आखिर उनकी पसंदीदा अभिनेत्रियां कर क्या रही हैं। खुद बॉलीवुड स्टार्स भी कुछ ना कुछ ऐसा ही करते रहते हैं जिससे वो अपने फैंस से जुड़ सकें। लेकिन हमेशा लाइमलाइट में बने रहने वाली अभिनेत्रियों के बारे में तो शायद आप सब कुछ जानते होंगे, लेकिन उनकी फैमिली में कौन कौन है और वो क्या क्या करते हैं ये आप नहीं जानते होंगे। इसीलिए हमारी आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी बड़ी बड़ी अभिनेत्रियों के भाई और बहनों के बारे में बताने जा रहे हैं जो इन सितारों की तरह चकाचौंध में नहीं रहते, बल्कि इससे बहुत दूर रहना पसंद करते हैं। इस चकाचौंध भरी दुनिया से दूर रहने वाली अभिनेत्रियों के भाई और बहन है पर्दे के पीछे रहकर करते हैं करोड़ों की कमाई। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। Madhuri Dixit. Madhuri Dixit ने हर घर में पॉपुलैरिटी हासिल की है, जिसके चलते आज भी अपनी फिल्मों के लिए वो दर्शकों के बीच फेमस हैं। और अगर इनके भाई या बहन की बात की जाए तो इनकी दो बहनें और एक भाई है, जिनमें इनकी दो बहनों का नाम रूपा और भारती है और इनके भाई अजीत भी हैं, जिनसे वो बहुत ज्यादा प्यार करती हैं। Shilpa Shetty. हम सभी जानते हैं कि Shilpa Shetty बॉलीवुड की वो एक्ट्रेस हैं जिन्हें शायद ही किसी पहचान की जरूरत हो, जिन्होंने अपने एक्टिंग के दम पर अपने करियर को फर्श से अर्श तक पहुंचाया है। और दोस्तों, अगर बात करें इनके भाई या बहन की तो इनकी इकलौती बहन है जिनका नाम है शमिता शेट्टी, जिनसे ये हद से ज्यादा प्यार करती हैं। और वहीं इनकी बहन शमिता शेट्टी बॉलीवुड की अभिनेत्री भी है। Karishma Kapoor. दोस्तों, Karishma Kapoor जिन्होंने अपनी फिल्म राजा बाबू कुली नंबर वन में अपनी बेहतरीन अदाकारी दिखाकर लाखों करोड़ों लोगों को अपना दीवाना बनाया है। और अगर बात करें इनके भाई या बहन की तो इनका एक भाई और इकलौती बहन है। भाई का नाम है रणबीर कपूर और बहन का नाम करीना कपूर है, जो कि इनकी सगी बहन है। रणबीर कपूर इनके चचेरे भाई हैं, जिनसे ये बहुत ही अच्छा बॉन्ड शेयर करती हैं। और ये स्टाइलिश भाई बहनों की जोड़ी अक्सर पार्टीज में साथ देखी जाती है। Rani Mukherjee. Rani Mukherjee आज भी अपने एक्टिंग के चलते बॉलीवुड इंडस्ट्री में बनी हुई हैं। और अगर बात की जाए इनके भाई या बहन की तो इनकी एक बहन है जिनका नाम है शर्बानी मुखर्जी। शर्बानी के साथ इनका बहन वाला रिश्ता ज्यादा खास नहीं है, लेकिन ये फिर भी फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए उनके साथ कभी-कभी मिल लेती हैं। जूही चावला। बॉलीवुड एक्ट्रेस जूही चावला जिन्होंने एक से बढ़कर एक सुपरहिट फिल्मों में अपना अभिनय किया है और जिन्हें दर्शकों ने बहुत पसंद भी किया। और दोस्तों, अगर बात की जाए इनके भाई या बहन की तो आपको बता दें कि इनकी एक बहन है जिनका नाम है सोनिया चावला। सोनिया चावला उनकी छोटी बहन है और साल 2012 में कैंसर से पीड़ित होकर वो भगवान को प्यारी हो गई थी। तो क्यों दोस्तों, आपको इन भाई बहनों में से किस भाई बहन की जोड़ी सबसे ज्यादा अच्छी लगती है, हमें comment सेक्शन में comment करके जरूर बताएं। और दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि।